स्क्रीन पर सुशान्त सिंग राजपूत के पिता का किरदार निभा चुके अक्टर अनुपम खेर ने अब सुशान्त सिंग राजपूत के चले जाने के बाद अपना दुख शब्दों के जरिये प्रकट करने की कोशिश की है अनुपम्खेर ने सुशान्थ के यूँ चले जाने पर क्या कहा जरा ये सुनिये कुछ जजबातों को कुछ दुखों को कुछ हादसों को शब्दों में बया करना बड़ा मुश्किल होता है सुशान्थ सिंग राजपूत के जाने का मुझे जो दुख है उनका तो मैं इस खबर ने मेरी आत्मा को ठंडा कर दिया आत्मा को निचोड़ दिया है दिल तक तो बात मौशती है लेकिन आत्मा तक जो है वो दहल गई है ये वीडियो बनाते वक्त भी सोच रहां क्या बोलूं मैं और बोलने से कभी कभी शेयर करने से कभी कभी नहीं इस खबर पर तो शेयर करने से भी दुख्ट कम नहीं होगा मैंने MS दोनी दान टूल स्टोरी में सुशान्द के फादर का रूल किया था और क्योंकि कहानी बाप बेटे की थी और इसलिए रिश्टा भी आफ दे स्क्रीन बाप बेटे जैसा ही हो गया था कुछ लोग चले जाते हैं तो उसका सदमा बाद में लगता है लेकिन वो चले क्योंकि इसका सदमा पहले लगता है लोगों का एक दूसरे से बात करना बहुत जरूरी है लोगों का एक दूसरे का दुख पहचानना बहुत जरूरी है लोगों के एक दूसरे की तकलीफ को जाचना या तकलीफ को महसूस करना बहुत जरूरी है आज की दुनिया में आज के दुनिया में हम बहुत जरूरी है कि हम सामने से पूछें कि क्या तकलीफ है तुझे क्या अकेला पर महसूस हो रहा है क्या महसूस कर रहे हो तुम मेरे दोस्त क्योंकि जो जिस तकलीफ से जूजरा होता है उसका बया वो खुद नहीं कर सकता है वो हमें पहचानना है हम किसी भी इंडस्ट्री में हूँ बार बार बोला जाता है फिल्म इंडस्ट्री में ये टेंशन है फिल्म इंडस्ट्री में वो टेंशन है इसका प्रेशर है कोई प्रेशर नहीं होता अकेलेपन का मैंने एहसास किया है अपनी जिन्दगी में और जब वो अकेलापन होता है तो सकसेस कोई माइने नहीं रखती है जब वो जो दुख की गहराई में इनसान की आत्मा आम इसान का दिल डूबा होता है तो सकसेस पॉपिलरिटी कुछ माइने नहीं रखती है माईने रखता है किसी का आपको गले लगाना माईने रखता है किसी का आपसे बात करना किसी को आपकी बात सुनना वो माईने रखता है उसकी घरवालों के बारे मैं सोच रहा हूँ सुच रहा हूँ, उनका क्या हाल होगा मैं तो फिल्मी बाप था उसका तो मैं इतने तकलीफ और दुख से गुजर रहा हूँ तो उनके जो खुद के पिताजी हैं उनके भर के बाकी जो मेंबस हैं उनका क्या हाल होगा 34 साल का रखा बहुत तकलीफ है मैं बड़ा पॉजिटिव आद्मी हूँ और इस लॉक्डान में मैं बहुत पॉजिटिव रहा हूँ मैंने अपने आपको बहुत संभाला है लेकिन इस इस खबर ने तो मुझे छखचोर के रख दिया है हूँे वोचे सकता पॉजिट्ष शाइभाः अपने जी ंओ आपराइ शोटार करें रहांन ठीब एकमिट घख रहांने को ।दमेट लप अपने ठारी करें अपने तोमने करियर राइड्यिह pressingpsस बम्हें करना है वी मिल पोवासन टीछीं यहांस हाँ है because the pressure of the shooting was there, we had to finish, we wanted to do that and I wanted to give him space because he had internalized the role of MS Dhoni. So, but... What? It's all about everything. So, my friends, I'll recognize one another, one another's pain, one another, such a pandemic, such a weird situation, this lockdown has kept us alone. So, we need to understand each other's pain, another's pain, another's pain, another's pain, another's pain, another's pain. We need to understand each other. And we need to give love, positivity, compassion. I'm just saying, I don't have any thoughts, but just, as they say, Sikandar has made a great video. I've made a video, I haven't cried until the time I've cried. I've seen his video on Instagram, I've cried, I've cried. He told me that human is very necessary. Human is very necessary. Human is very necessary, friends. I have cried. He told me that he didn't have any thoughts, he told me that he didn't have any thoughts, It was all about it. प्यार कहाथ आगे बढ़ाओ दूस्तों, बहुत सरूरी है, वरना हम अकेले हैं, अकेले रह जाएंगे, एक अकेले इनसान को दूसरा अकेला इनसान मिले तो वो अकेला नहीं होता है, प्यार मटो. झाल